बहुत बहुत करता हूँ स्वागत आपको अपने चैनल educational rk point पाने के लिए। एंड यहाँ पर ना कुछ ज़्यादा ही बड़ी अपडेट अब आ गई है। अब बीएड करना भाई साहब अब आपके लिए मेरे ख्याल से फ़ायदेमंद नहीं होगा। जो चाहते हो बीएड करना वो भी आप एक बड़ी न्यूज़ सुन सकते हो, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ना वो इस साल तो चौबीस में तो नहीं, लेकिन पच्चीस में ये चीज़ें लागू होने वाली है। और ये सिर्फ अपने राज्य में नहीं, ऑल ओवर इंडिया में लागू होगी, क्योंकि ये इन्हें यहाँ पर एनसीटी के द्वारा यहाँ पर ये चीज़ नई एनसीटीई के द्वारा नई चीज़ बताई गई है, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो बनाती है उन्होंने एक नया खुलासा यहाँ पे किया है कि 24 में तो आप बच गए, लेकिन 25 से आप अगर पकड़े जाओगे तो फिर आपके ऊपर में ये चीज़ें की मान्यता रद्द कर दी जाएगी। अब हुआ क्या मामला समझते हैं कि आज से कुछ दिन पहले सबसे पहले संज्ञान में आया था यहाँ पर आप लोग को कि चार वर्षीय बीएड ही करना पड़ेगा उन लोगों को जो स्पेशल बीएड करते हैं, जो लोग थोड़ा सा दिव्यांग में श्रेणी में आते हैं वो चार वर्ष का बीएड उनके लिए वैल्यूबल है, ना कि दो साल का बीएड। पहले वो लोग मजे से दो साल का बीएड कर लेते थे और वो जो फिर जाकर अपना जो भी करना होता था वो अपना टीचर का जॉब ले लेते थे। लेकिन अब एक नया बदलाव आ गया, तो वो आप समझ चुके थे, मैंने कुछ दिन पहले बता भी दिया था वीडियो बनाकर। लेकिन अब जो नया बदलाव आने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बदलाव आने वाला है, आप थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर खतरनाक बदलाव ये आने वाला है कि सबसे पहले मैं बता दूं कि वन टू फाइव जो होता है वो आपका प्राइमरी एजुकेशन के अंदर में आता है, पता होगा प्राइमरी एजुकेशन उसको बोलते हैं। इसके अंदर में ऑलरेडी जो है सो अगर आप डीएलएड किए हुए हो या फिर कुछ बीटीसी कुछ ऐसा कोर्स किए हुए हो तो आप वन टू फाइव के श्रेणी में आप आ जाते हो। डीएलएड करो या बीटीसी करो, ये सब आप इसी के श्रेणी में आप आ गए हुए हो। तो इस कुछ स्पेशल के टाइप का यहाँ पर जो होता है, जो प्राइमरी के लिए स्पेशल होता है, इसके अंदर से बीएड को ऑलरेडी बाहर कर दिया गया था। अब बीएड कहाँ कहाँ आप कर सकते थे, बीएड के थ्रू आप कहाँ कहाँ जॉब ले सकते थे, तो बीएड के थ्रू आप जॉब ले सकते थे, चाहे आप दो साल का बीएड करो या फिर चार साल का बीएड करो, मतलब उससे नहीं रहता था। पहले आप बीएड अगर किए हुए हो तो आप सिक्स से लेकर एट तक, जिसको बोलते हैं मिडिल एजुकेशन, सिक्स से लेकर एट तक आप उसको बोलते हैं मिडिल, ठीक है, तो आप इसमें भी जॉब पा सकते थे। नाइन टू टेन में भी आप जॉब पा सकते थे, नाइन्थ टू टेंथ के अंदर में आप आगे आती है तो इसमें भी आप जॉब ले सकते थे काफ़ी आसानी से, जिसमें सिक्स टू एट आ गया और नाइन टू टेंथ आ गया, इसमें भी आप काफ़ी आसानी से जॉब पा सकते थे, जो कि आप बीएड किए हुए हो दो साल का या फिर चार साल का, मतलब उससे नहीं है, आप यहाँ भी जॉब ले सकते थे। और अलेवन ट्वेल्थ में भी अगर आप पीजी किए हुए हो, विथ बीएड के साथ में पीजी किए हुए हो, तो अलेवन ट्वेल्थ में भी आप एडमिशन लेकर आराम से इसी बीएड के थ्रू आप बच्चों को पढ़ा सकते थे। लेकिन अब न्यू एजुकेशन यहाँ पर ये आई है कि देखिए वन टू फाइव वाला तो ऑलरेडी छटा हुआ है, इसमें तो डीएड वाले ही जा सकते हैं। सिक्स टू एट है ना, तो सिक्स टू एट वाले के वाले के अंदर में या फिर आपका यह हो गया मिडिल, या फिर आप अगर नाइन्थ टेंथ को चाहते हैं पढ़ाना, इस दोनों में फ्रेंड्स अब दो साल के बीएड वाले को नहीं जाने दिया जाएगा। और ये संज्ञान कब होने वाली है, तो ये होने वाली है दो हज़ार तीस से।
2030 से ये पूरी तरीके से बंद कर दी जाएगी। अभी तो फिलहाल ये लागू है आपको, इसके अंदर में आप जो चीज़ें हैं और 2030 क्या है अब मैं आपको आगे इसी वीडियो में समझाऊंगा। अब इसके तहत में अगर आप चार साल का बीएड किए हुए हो तो ही आप सिक्स टू एट में और नाइन टू टेंथ में आप पढ़ा सकते हो। ये चार साल का बीएड क्या है, अगर आप ट्वेल्थ पास कर लेते हो तो ट्वेल्थ के बाद ना आपको B A plus B Ed, B com plus B Ed, मतलब बीएड के साथ में बीए का भी डिग्री, बी कॉम के साथ में आपको बीएड का भी डिग्री, मेरी बात समझ में आ गया, B A plus B Ed, B com plus B Ed, after twelfth होता है वो। तो वो जो चीज़ें हैं वो आप करे हुए हो तो इसमें जा सकते हो। जैसे ही आप इसको कंप्लीट करोगे, आप अगर अलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाना है तो उस वाले में केवल दो साल का बीएड किए हुए आफ्टर ग्रेजुएशन के बाद दो साल का बीएड किए हुए उसमें केवल ये अवेलेबल होगा, या फिर हायर एजुकेशन में, ठीक है। इस, इस सब में से बीएड को अब दो साल के बीएड को बाहर कर दिया गया है, ठीक है। ये चीज़ें अभी आई नहीं है लेकिन आने वाली है। तो पहला यहाँ झलक सरकार ने आपको दिखा दिया है। यहाँ पर सबसे पहला यहाँ पर ये है कि सबसे पहले बता दूं कि 25 से 26 में पुराना चार वर्षीय बीएड जो चल रहा था, आफ्टर ट्वेल्थ के बाद जो B A B Ed B com B Ed आप कर रहे थे, वो चीज़ें जो है अब तो हटा दी गई। पहली बार पच्चीस छब्बीस में आपका एडमिशन ही नहीं होगा, तो भाई कैसे करेंगे बीएड? तो उसके लिए भी इन्होंने कहा है कि अब हम कुछ नया नई नीति लाए हैं। पहले जो चार साल का बीएड होता था ट्वेल्थ के बाद में ये सब चीज़ के बारे में, उसमें जो पढ़ाया आपको जाता था उस वाले में एक दो कोर्स और मैं जोड़ दिया हूँ, प्रशिक्षण के नाम पर कुछ कुछ चीज़ें को और ऐड किया हूँ, ठीक है। तो इस वाले में बारहवीं के बाद जो भी सेशन जाते हो, कहने का अर्थ है कि उस वाले के अंदर में अब ये नई शिक्षा नीति जो आई हुई है five plus three plus three plus four वाले सेशन के अंदर में, उसके तहत में अब आपको नई शिक्षा नीति के तहत में ट्वेल्थ के बाद में आप ये चीज़ कर सकते हो। ट्वेल्थ के बाद में फ्रेंड्स आप लोग B A plus B Ed, B com plus B Ed जो कर रहे हो वो करोगे, लेकिन न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत में इस चीज़ को अपनाना पड़ेगा हर एक कॉलेज को। और जो लोग कर रहे हैं ऑलरेडी वो तो करेंगे ही करेंगे, जो चौबीस पर एडमिशन लेने वाले वो तो ऑलरेडी करेंगे ही करेंगे। उन लोगों को सिर्फ मौका दिया जाएगा मिडिल, यहाँ ध्यान देना, उन लोगों को मिडिल में और सेकेंडरी में पढ़ाने की पूरी जानकारी रहेगी और वही लोग पढ़ा सकते हैं। जो अब बच्चे चाहते हैं दो साल का बीएड करना, उनके लिए कहा गया कि ये जो चीज़ें हैं दो साल का बीएड अभी तो फिलहाल हम बंद नहीं कर रहे हैं। यहाँ देखिएगा फ्रेंड्स, ये जो ये जो बीएड है ना, ये जो कहा कि नहीं अभी तो दो वर्षीय bed कोर्स तो जिसको करना है वो कर ले, कोई सूचना नहीं है, लेकिन दो वर्षीय bed कोर्स भी चलेंगे, लेकिन स्कूल शिक्षक बनने के लिए नहीं है। देखिए यहाँ पर, लेकिन स्कूल शिक्षक बनने के लिए मतलब कि नाइन टू टेंथ में, सिक्स टू एट में ये सब पढ़ाने के लिए सिर्फ चार वर्षीय एकीकृत बीएड करना, कार्यक्रम करना ही अनिवार्य होगा, ऐसी नई शिक्षा नीति में स्पष्ट प्रावधान दिया गया है। दो वर्षीय bed कोर्स सिर्फ आगे उच्च शिक्षा जैसे कि M A in education, M Ed for P H D आदि करने में काम करेगा और कॉलेज में बच्चों को पढ़ाने में ये चीज़ें यहाँ पर काम करेगी।
और ये बातें कही कि ये चीज़ कब से लागू होगी। अब देखिए ये चीज़ कहा गया है कि वह लागू होगी 25 से 26 सेशन के अंदर में सभी जगह चार वर्षीय bed कोर्स चलाने में संस्थानों को लागू करना होगा। इस सत्र से अन्य कॉलेज जो चार वर्षीय bed कोर्स चलाना चाहते हैं उन्हें भी इस अपग्रेड कार्यक्रम की मान्यता लेनी होगी। ये बातें यहाँ पे कही गई है और कहा गया कि पूर्व से चल रहे चार वर्षीय bed कार्यक्रम 25 से 26 सत्र से पूरे देश में मान्य नहीं रहेंगे। जो अब जो नया चीज़ है वो चीज़ें आएगा। और स्कूलों में शिक्षक बनने के लिए 2030 में सिर्फ नया अपडेट चार वर्षीय bed कार्यक्रम जैसे बीए bed ये चीज़ ही होगी। तो आपको अब चीज़ समझ में आ चुका है कि जो बच्चे दो साल का bed किए हुए हो पहले से रखे हुए, वो लोग 2030 तक जितना एंट्री लेना है उतना एंट्री ले लो आप लोग, या सिक्स टू एट में, नाइन टू टेंथ में। उसके बाद फिर आपकी एंट्री बंद कर दी जाएगी, फिर चार वर्षीय bed वालों को ही एंट्री दी जाएगी। और जो चार वर्षीय bed करके बैठे हुए हैं या फिर करने वाले इस साल है, तो वो लोग तो सब में तो एलिजिबल है ही, वन टू फाइव छोड़ के बाकी तो सब में वो तो जा ही सकते हैं। अब प्लस के अंदर में दो वर्षीय bed को सिर्फ इस सबसे बाहर कर कर सिर्फ उनको कॉलेज वालों को पढ़ाने के लिए रखा जाएगा। बाकी तो आपकी जो नुकसान है वो तो आप जो आपको नुकसान है वो नुकसान है ही। हाँ, एक बात और है कि आपके मन में ये चीज़ होगा डाउट कि सर ये बताइए कि क्या जो दो साल का bed कर रहे हैं वो क्या अवेलेबल है? हाँ जी बिल्कुल अवेलेबल है, आप दो साल का bed कीजिए। लेकिन अब दो इस साल तो ठीक है, लेकिन 25 से 26 वाले के अंदर में कुछ जो है कुछ परिवर्तन आ सकती है। ये साल तो नहीं, कुछ परिवर्तन इसमें आ सकती है 25 से 26 में, जिसके अंदर में ये चीज़ें आपको लागू कर, हो जाने के बाद में 25 से 26 से जो किए हुए हैं वो केवल चार वर्षीय bed को ही वो लोग एंट्री करने देंगे। जो बच्चे दो साल का bed किए हुए हैं पहले 24 तक किए हुए हैं, मान के चलो कि आप एडमिशन लिए हुए तेईस में, तेईस में एडमिशन लिए, पच्चीस, तेईस से पच्चीस आपका सेशन है, ठीक है, तो आपका या फिर आप पुराने bed किए हो, चाहे कभी भी आप दो साल का bed किए हो, अठारह में किए हो, बीस में किए हो, उन सभी को जो अठारह में किए हो, बीस में किए हो, बाईस में किए हो, या फिर चौबीस में एडमिशन लेते हो, छब्बीस, चौबीस से छब्बीस रखते हो, तो फ्रेंड्स आप लोग के bed हो जाने के बाद में जो जो किए हुए 2030 तक स्कूल शिक्षक बनने का मौका दिया जाएगा। 2030 के बाद ना आप लोगों को यहाँ पर दो साल जो bed किए हुए हो ये सब, तो उन लोगों को 2030 तक एंट्री दिया जाएगा। उसके बाद फिर उनको ये चीज़, ये चीज़ में बाहर कर दिया जाएगा। अब आते हैं फिलहाल आप एक पॉइंट और समझ जाइए कि अगर आपका 24 के बाद एडमिशन लेते हो, आप 25 से एडमिशन लेते हो, 25 से 27 में एडमिशन लेते हो bed में दो साल का, तो इस केस में जैसे ही आप 24 पार किए, 25 से 26 केस में आप आ गए, तो देखिए आप लोगों को फिर मौका नहीं दिया जाएगा स्कूल शिक्षक में घुसने का, ठीक है। यहाँ पर जो अब तक जो बताया गया है, अभी डिटेल्स नोटिफिकेशन नहीं आई है, लेकिन बस यही जो है एनसीटी के तहत में जो आई है मामला समझ में आया है, वही बातें कहा गया है कि 25 से 27 में जो कर रहे हैं bed दो साल का, फिर उनको कॉलेज में पढ़ाना होगा। कॉलेज वालों के पास ही जाके वो पढ़ा सकते हैं, उनको कुछ ना कुछ करके एम ए इन एजुकेशन में कर कर उनको कॉलेज वालों को पढ़ा सकते हैं, ठीक है। 25 से 27 वाले के अंदर में सिंपल से ये फंडा समझाई गई है। अगर आप पच्चीस साल में किए हो तो फिर कॉलेज में एंट्री हो गई। अगर आप चौबीस पच्चीस से पहले किए हुए हो, आप चौबीस में एडमिशन ले लिए, तेईस में लिए हुए हो, बाईस में लिए हुए हो, इक्कीस में लिए हुए, आपका bed कंप्लीट है, इन सभी को 2030 तक जॉब में रखा जाएगा स्कूल में।
बाकी नहीं। अब पच्चीस छब्बीस में, पच्चीस छब्बीस सताईस में सब कर रहे हो तो वो सब ऑलरेडी बाहर है, तो वो तीस तक हो क्या, वो पहले ही बाहर हो गए। उन लोगों को कहा गया कि साफ साफ या तो दूसरा का बीएड करो करके आप कॉलेज वालों को पढ़ाओ, या पुराने वाले हो तो इसमें आ जाओ, दो हज़ार तीस तक में मौका दिया गया है, अब नहीं तो आप एक काम कर लो कि आप चार साल का बीएड कर लो। ये चीज़ यहाँ समझाया गया। तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कॉम्प्लिकेटेड कर दिया गया है, समझो तो ये साल लास्ट है आपको, और आपको ये बीएड करने में फ़ायदा है, तीस तक मौका मिलेगा तो अपना आप देख लीजिए, जैसा वैकेंसी भी तो आती है राम के नाम से ही, ये चीज़ें बदलाव कर कर थोड़े बहुत परिवर्तन में कर दी गई है। थैंक यू सो मच, मिलता हूँ फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाय।